नमस्कार दोस्तों, मैं Prachi super coaching IAS by Testbook में आप लोगों का बेहद स्वागत करती हूँ। हम मिल रहे हैं weekly current affair programme में। इस सीरीज के तहत हम सब्जेक्ट वाइज करंट अफेयर पर चर्चा करते हैं। अगर आपने अब तक के वीडियोस नहीं देखे हैं तो प्लीज़ weekly current affair करके एक प्लेलिस्ट है, उसमें सारे वीडियोस अपलोड हो चुके हैं, उनको आप ज़रूर देख लीजिएगा। कल हमने साइंस एंड टेक्नोलॉजी के करंट अफेयर को पढ़ा था। आज के वीडियो में हम पर्यावरण यानी कि एनवायरनमेंट के करंट अफेयर पर चर्चा करने वाले हैं। आइए देखते हैं कि कौन से पांच टॉपिक हम कवर करेंगे। पहला है मीथेन इन लाइवस्टॉक ब्लीचेस। देखिए, जो लाइवस्टॉक्स होते हैं दरअसल उनका जो डाइजेशन करने का तरीका है वो थोड़ा सा डिफरेंट होता है। खासकर अगर हम बात करें जो रूमिनेंट्स एनिमल होते हैं, जुगाली करने वाले जो पशु होते हैं, तो उनकी जो डकार होती है उससे मीथेन गैस का उत्सर्जन होता है। तो साइंटिस्ट की तरफ से इस तरह का फीड स्टॉक तैयार किया जा रहा है उनके लिए, ताकि जो ये डाइजेशन का उनका प्रोसेस है वो उस तरीके से मोल्ड हो जाए कि मीथेन का जो एमिशन होता है वो लेस हो जाए। इसके अलावा मीथेन गैस क्या होती है थोड़ा सा हम इसके बारे में देखेंगे, और मीथेन गैस के अदर सोर्सेस क्या हैं ये जानना बहुत ज़रूरी है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो उसको भी समझेंगे। सेकंड टॉपिक है कार्बन मार्केट। देखिए कार्बन मार्केट इसलिए अब इम्पॉर्टेंट हो गया है क्योंकि इंडिया के अंदर जो इलेक्ट्रिसिटी अमेंडमेंट बिल आया है रिसेंटली, उसमें कार्बन मार्केट का जो कॉन्सेप्ट है वो इंट्रोड्यूस किया गया है। तो हमें पूरा पता होना चाहिए what is the carbon market and ये कैसे काम करता है, करेक्ट है। एग्जाम्पल से समझेंगे। इसके बाद देखिए न्यू ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क, हम सबको पता है कि कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी का अभी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज जो है कंप्लीट हुआ है। उस कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज में ये जो न्यू फ्रेमवर्क है इसको अडॉप्ट किया गया है, राइट। तो इसके बारे में थोड़ा सा हम यहाँ पर डिस्कशन करेंगे। Then biofuels news में थे, तो बायोफ्यूल्स होते क्या हैं और बायोफ्यूल्स जो first generation, second generation, third generation, fourth generation वो क्या होते हैं, किन सोर्सेज से बनते हैं, इनको हम यहाँ पे थोड़ा सा देखेंगे। बायोफ्यूल्स के बेनिफिट क्या होते हैं ये भी समझेंगे। एंड then last में देखेंगे प्रोजेक्ट चीता और जो हमारा बेसिकली कैंपा फंड है ये दरअसल न्यूज़ में है। कंपनसेटरी अफोर्टेशन के लिए जो एक फंड बनाया गया था, दरअसल इसका पैसा जो है अभी जो चीतास को यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया गया है वहाँ पे यूज़ हुआ है। साथ में जो प्रोजेक्ट टाइगर का फंड था वो भी यूज़ हुआ है, ऐसे सेंट्रल गवर्नमेंट ने बताया है। तो प्रोजेक्ट टाइगर क्या है और ये कैंपा क्या है इसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पर समझने का प्रयास करेंगे क्योंकि प्रीलिम्स के लिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। मैं वीडियो स्टार्ट करूँ और पहले टॉपिक को पढ़ाना शुरू करूँ, मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अगर वीडियोस आपको अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अगर आप पहले से जुड़े हुए हैं तो अभी लाइक कर सकते हैं। और इसके अलावा वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक ज़रूर जो है दीजिए, ताकि हम लोगों को पता चले कि आपकी क्या रिक्वायरमेंट्स है, क्लासेस आपको अच्छी लगती हैं नहीं लगती हैं, और अगर आपको सुझाव देना चाहते हैं या किसी नए प्रोग्राम को आप चाहते हैं कि हमारे द्वारा शुरू किया जाए तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं।
पहले टॉपिक को देखते हैं जिसमें हम मीथेन की बात करेंगे। तो देखिए, साइंटिस्ट क्या है, जो जानवरों को खिलाने वाला फीड सप्लीमेंट होता है उसको लेकर एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि जो रूमिनेंट्स हमारे एनिमल्स होते हैं उनकी जुगाली से उनके डकार लेने की जो एक कह सकते हैं प्रक्रिया है, उससे मीथेन गैस रिलीज होती है। अब मीथेन को लेकर चिंता की बात क्यों है? क्योंकि मीथेन एक बहुत पोटेंट ग्रीन हाउस गैस है, यानी कि ग्लोबल वार्मिंग का एक जरिया बनती है मीथेन गैस। जैसे हम पढ़ते हैं ना कि कार्बन डाइऑक्साइड को कम अमिट करना है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड क्या है, ग्रीन हाउस गैस है। इसी तरह मीथेन भी जो है एक ग्रीन हाउस गैस है। और आपको पता है कि मीथेन की जो बेसिकली वार्मिंग पोटेंसी है वो कार्बन डाइऑक्साइड से भी ज़्यादा है, तो इसलिए मीथेन पर काम करने की ज़रूरत है। अभी हाल ही में कुछ नेशंस ने मिलकर जो है एक प्लेज भी लिया था। उस प्लेज में जो है उन्होंने इस बात को स्वीकारा था कि हम सबको उस तरह के प्रयास करने की ज़रूरत है ताकि मीथेन का एमिशन कम हो सके। तो जो स्टॉक एनिमल्स होते हैं जैसे कैटल है, गोट है, शिप है, ठीक है, तो इन लोगों इन एनिमल्स के लिए अभी नया एक फीड सप्लीमेंट बनाया जा रहा है। देखिए, बहुत बड़े लेवल पर एग्रीकल्चर में एक सेकेंडरी एक्टिविटी के रूप में जो लाइव स्टॉक्स होते हैं उनको बेसिकली आप कह सकते हैं कि किसानों के द्वारा पाला जाता है, जैसे डेयरी का काम करने के लिए, या फिर आप कह सकते हैं कि जो शिप वगैरह है वुल वगैरह का काम करने के लिए। तो बहुत बड़े लेवल पर इन एनिमल के पॉपुलेशन जो है हमारे साथ रहती है, तो इसीलिए मीथेन भी सिग्निफिकेंट है, ऐसा नहीं है कि सिग्निफिकेंट नहीं है, इसीलिए कुछ एक्सपेरिमेंट काम जो है किया जा रहा है। अब मीथेन के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। ये देखिए, कार्बन डाइऑक्साइड के बाद जो है second most abundant green house gas है, ठीक है। इसका जो वार्मिंग इफेक्ट होता है मीथेन का, अगर कंपेयर किया जाए कार्बन डाइऑक्साइड से तो दरअसल करीब तीस गुना ज़्यादा होता है। लेकिन हम कार्बन डाइऑक्साइड पर फोकस इसलिए ज़्यादा करते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड अगर एक बार एनवायरनमेंट में रिलीज हो गई तो 300 से लेकर 1000 साल तक रह सकती है, उसको नष्ट होने में इतना टाइम लग जाता है। जबकि जो मीथेन है वो बेसिकली कंपैरेटिवली 12 साल तक ही जो है एनवायरनमेंट के अंदर रहती है, करेक्ट है। तो अगर कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हुई तो 300 से 1000 साल लग जाते हैं उसको रिमूव होने में कंप्लीटली, ठीक है। अब देखिए, 2021 में 100 ऐसे कंट्रीज थे जिन्होंने ग्लोबल मीथेन प्लेज जो है लिया था, जहां पर उन्होंने ये एक कसम खाई थी कि हम वॉलंटरी स्टेप्स जो है उठाएंगे ताकि जो मीथेन एमिशन है उसको 2020 का जो लेवल था उससे 30% जो है कम किया जा सके, ठीक है। हालांकि भारत ने जो है इस प्लेज पर एज सच कोई गुड रिस्पॉन्स तो नहीं दिया था, हमने एक अलग जो इनिशिएटिव है मीथेन को लेकर उसको साइन किया हुआ है। अब देखिए मेन सोर्सेज मीथेन के क्या-क्या हैं, लाइव स्टॉक्स की तो हमने बात कर ली, करेक्ट। अब देखिए जो वेटलैंड्स होते हैं, ठीक है, वेटलैंड्स के अंदर एक दलदली सा पूरा का पूरा इकोसिस्टम होता है, तो वहाँ पे एनारोबिक जो बैक्टीरियाज होते हैं जो बिना आप कहे कि ऑक्सीजन के वायु के वहाँ पे पनपते हैं बेसिकली, उनकी वजह से भी मीथेन जो है रिलीज होती है। मुद्दे की बात यह है कि आप ध्यान रखिएगा कि वेटलैंड भी एक बहुत बड़ा सोर्स है मीथेन एमिशन के लिए। देन इसके बाद फॉसिल फ्यूल्स तो है ही, करेक्ट है। देन लाइव स्टॉक के साथ एग्रीकल्चर, जैसे आपको पता है जो चावल है वो एक स्टेपल फूड है पूरी ही दुनिया में, तो चावल की खेती भी आपको पता है कैसे होती है, पूरा वाटर वहाँ पे क्लॉग किया जाता है, वहाँ पे भी एक दलदली सी सिचुएशन बनती है, तो वो एक बहुत बड़ा सोर्स है मीथेन एमिशन का। इसीलिए चावल की खेती के भी नए नए तरीकों पर अभी खोज और काम चल रहा है। देन लैंडफिल्स जो होते हैं, ठीक है, इसके अलावा अगर आप बायोमास को बर्न करते हो और कुछ जो नेचुरल एमिशन होता है जैसे वॉल्केनिक इरप्शन वगैरह हुआ है, तो दीज आर सम जो है पॉइंट्स हैं जहाँ से मीथेन आपका एमिट होता है, करेक्ट है, इसको याद रखिएगा। अब अगर हम बात करें कि रेमिनेंट जो एनिमल्स हैं हमारे, उनसे मीथेन कैसे रिलीज होती है, देखिए जो जब एंट्रिक फर्मेंटेशन होता है, फूड अगर अंदर जाता है तो बेसिकली क्या होता है, जो बॉडी के अंदर फंगी है, प्रोटोजो है, बैक्टीरिया है, वहाँ पे एक तरह का जो है प्रोसेस होता है, ठीक है, उस प्रोसेस की वजह से जो मीथेन है वो रिलीज होती है, ठीक है। तो इस वजह से जो है काम किया जा रहा है कि इनको ऐसा खाना दिया जाए जो इस मीथेन को कम कर दे। थोड़ा डिटेल में समझते हैं। एंट्रिक फर्मेंटेशन के टाइम पे जो अनार्किया है वो क्या करता है, जो कार्बन डाइऑक्साइड है, जो हाइड्रोजन है, ठीक है, उसको जो है कंबाइन करके मीथेन को क्रिएट कर देता है, ठीक है। अब देखिए दरअसल ये जो बेसिकली आर्कियल पॉपुलेशन है और जो उनकी डाइट है जो रफेज में रिच होती है, ठीक है, ये बेसिकली मीथेन जो रिलीज हो रही है उसको डिक्टेट करती है, ठीक है। तो अगर हम क्या करें, इस आर्कियल पॉपुलेशन को कंट्रोल कर दें और ये जो रफेज वाला एक रिच उनका फीड है इसको थोड़ा सा कंट्रोल करें, इसको चेंज करें, तो इस मीथेन एमिशन को हम थोड़ा सा कंट्रोल कर सकते हैं। सेम वही चीज़ की जा रही है, ऐसा फीड सप्लीमेंट प्रिपेयर किया जा रहा है जो इस आर्कियल पॉपुलेशन को तो जो है टारगेट करता ही है, साथ में उस बैक्टीरिया की ग्रोथ को बूस्ट करता है जो जानवरों के अंदर गुड डाइजेशन के लिए हेल्पफुल होती है। देखिए हमारे गट के अंदर गुड बैक्टीरिया और बैड बैक्टीरिया दोनों रहते हैं, तो हम ऐसा कुछ कर रहे हैं जो गुड बैक्टीरिया को जो है बूस्ट करे, करेक्ट है। ये जो सप्लीमेंट बनाया जा रहा है ये बेसिकली कॉनोकेशन है, एक मिक्सचर है जिसमें इंडियन चेरी है, इंडियन आल्म लीव्स है, गार्लिक ऑयल है, मस्टर्ड ऑयल है, ठीक है। You don't have to remember it, बस थोड़ा सा मीथेन के बारे में पता हो, ये जुगाली जो होती है इसकी वजह से जो मीथेन रिलीज होती है वो पता हो, and this is the most important slide, ये आपको जो है पता होना चाहिए। क्लियर है? चलिए फर्स्ट टॉपिक अगर आपका क्लियर है तो बढ़ते हैं सेकेंड टॉपिक की तरफ। यहाँ पर आइए, कार्बन मार्केट। तो अभी क्या हुआ है, पार्लियामेंट ने एनर्जी कंजर्वेशन अमेंडमेंट बिल 2022 इसको पास कर दिया है, ठीक है। यहाँ पे जो अपोजिशन थी वो डिमांड कर रही थी कि इसको बेसिकली क्या है, पार्लियामेंट्री कमेटी को देना चाहिए, क्योंकि उनके कुछ कंसर्न्स थी जो कार्बन मार्केट आपने प्रपोज किया है वो किस तरह से उसका मैकेनिज्म होगा, कैसे कार्बन एमिशन को मेजर करेंगे, तो किस तरीके से चीज़ें रहेंगी, इस पर कुछ कंसर्न्स थी। लेकिन खैर ये तो एक अलग पॉलिटिकल न्यूज़ हुई।
हमें समझना है कि कार्बन मार्केट है क्या। तो एक बात समझते हैं, मान लीजिए यहाँ पे जो है ग्रीन हाउस गैस का एमिशन हुआ है, यानी कि वातावरण के अंदर प्लस हुई है ग्रीन हाउस गैस एमिशन। यहाँ पे मान लीजिए हमने बहुत सारे वन लगा दिए, फॉरेस्ट लगा दिए। अब आपको पता है जो वन है वो कार्बन डाइऑक्साइड को वातावरण से खींच लेते हैं, तो इसका मतलब यहाँ पे ग्रीन हाउस गैस कम हुआ है। तो इसके पास क्या है, कम करने का बेसिकली क्रेडिट है, करेक्ट है भाई, इन्होंने कम किया है और क्योंकि इन्होंने ज़्यादा किया है तो इनको हो सकता है कि उस क्रेडिट को खरीदना पड़ जाए, क्योंकि सरकार क्या कह रही है, ग्रीन हाउस गैस एमिशन को कम करो। तो ये अगर खुद कम नहीं कर पाए तो जिन दूसरों ने कम किया है उनसे ये क्रेडिट को खरीद लेंगे और बदले में इनको पैसे दे देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से एक एमिशन बैलेंस बना रहता है और जिसको बेसिकली अपनी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी ग्रीन हाउस गैस एमिशन को कम करने की वो पूरी हो जाती है, और जिसने अफोर्ड किया उसको यहाँ पे एक मॉनेटरी आप कह सकते हैं बेनिफिट मिल जाता है, करेक्ट है। ये जो सारा मैकेनिज्म है ये मार्केट में काम करता है। सिंपल ऐसे ही जैसे अगर आपको कोई गुड या सर्विस लेनी होती है तो गुड्स या सर्विस आप परचेज करते हो, बदले में आप पैसे दे देते हो, करेक्ट है। सेम वैसे ही तो देखिए जो बिल है, अब पहले बिल की बात करते हैं, बैकग्राउंड देखते हैं। ये सरकार को इस चीज़ के लिए एम्पावर करता है कि वो भारत के अंदर एक कार्बन मार्केट को डेवलप कर लें, ठीक है। एक कार्बन क्रेडिट रेटिंग जो स्कीम है, ट्रेडिंग की स्कीम है, वो स्पेसिफाई करनी होगी। अब बेसिकली क्या माना जाता है कि जो हमारी एक टन कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन होगा वो इक्वल टू एक क्रेडिट के बराबर होगा, ठीक है। यानी कि अगर आप एक ton carbon dioxide carbon dioxide emission कम करते हो तो आपको एक क्रेडिट मिल जाएगा। उस क्रेडिट की जो भी वैल्यू होगी वो गवर्नमेंट भी डिसाइड कर सकती है और मार्केट भी डिसाइड कर सकता है, depend on supply and demand, correct है। अब देखिए दरअसल हमारा क्या टारगेट है पूरी दुनिया का कि ग्लोबल वार्मिंग को भाई टू डिग्री सेल्सियस जो टेम्परेचर है उसके विद इन रीच में रखना है। इसके लिए हमें ट्वेंटी टू फिफ्टी परसेंट जो है एमिशन को रिड्यूस करना पड़ेगा। इसके अलावा हर सरकार ने अपनी नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशंस भी बताए हैं, जहाँ पे उन्होंने प्लेज लिया है कि हम इतना एमिशन कम करेंगे। तो एमिशन को कम कैसे करेंगे, सर्टेन वेज निकालने पड़ेंगे, उसी में से एक तरीका कार्बन मार्केट भी है, ठीक है। चलिए अब कार्बन मार्केट होता क्या है, पहले एक पिक्चर से समझते हैं। मान लीजिए ये फैक्ट्रीज है, ठीक है, ये एमिटर ए है, एमिटर बी है। सरकार ने कहा ये एक लिमिट है, इससे ऊपर कोई भी कार्बन डाइऑक्साइड का जो है एमिशन नहीं कर पाएगा या in general green house gas का एमिशन नहीं कर पाएगा। अब ये जो एमिटर ए है ना, इसने इतना green house gas emission extra कर दिया है, अब इसको सरकार की तरफ से पेनल्टी मिल सकती है क्योंकि इन्होंने अपनी लिमिट को ब्रीच किया है, करेक्ट। तो वो बेसिकली उनको ज़रूरत है कि कोई इस एमिशन को जो हमने ब्रीच कर दिया है इसको बेसिकली नलीफाई करने के लिए हमें कुछ क्रेडिट्स दे दे। अब इधर आ जाओ, ये जो एमिटर बी था इसकी भी इतनी लिमिट थी, करेक्ट है, लेकिन इन्होंने इतना और कम खर्च किया, यानी कि इन्होंने सिर्फ इतना ही एमिशन किया, सिर्फ इतना, और इतना जो एमिशन है उन्होंने और कम किया। फॉर एग्जाम्पल इनको कहा गया था आप भी 100 यूनिट तक जो है अपना एमिशन कम करेंगे, रखेंगे, और इनको भी 100 तक बोला गया था, करेक्ट है। इन्होंने क्या कर दिया, 110 किया, 10 यूनिट एक्स्ट्रा किया, और इन्होंने क्या किया, सिर्फ 90 एमिशन किया, दस, 10 यूनिट कम किया। इनके पास अब 10 यूनिट एक्स्ट्रा है, क्रेडिट है, क्योंकि देखो बेसिकली क्या करना है ना कि आपको 100 तक करने की अनुमति थी लेकिन आपने 90 ही किया, तो मतलब 10 आपके पास यूनिट हैं जिनको आप यूज कर सकते हो, इन्होंने एक्स्ट्रा किया है। तो अब ये क्या करेंगे, ये बेसिकली सेल करेंगे। सेल कहाँ करेंगे, कार्बन मार्केट में करेंगे, ठीक है। ये इनको जो है परचेज कर लेंगे, करेक्ट है। तो इनका जो excess green house gas emission था वो कंपनसेट हो जाएगा इनका जो रिड्यूस्ड ग्रीन हाउस एमिशन था। तो बेसिकली ओवरऑल जो एमिशन रहा है, ओवरऑल देखा जाए तो इसी लिमिट के अंदर रहा है, क्योंकि टोटल एमिशन कितना होना चाहिए था, 100 इनका और 100 इनका, 200 होना चाहिए था, करेक्ट है, ठीक है। इन्होंने कितना किया, 110 किया, इन्होंने कितना किया, 90 किया, इन्होंने अपने 10 इनको बेच दिए, तो फाइनली कितना हुआ, 110 और आपका 90, 200 ही हुआ। तो देखा जाए तो जो एमिशन हुआ है वो तो उतनी ही लिमिट में हुआ है जितनी सरकार ने बताई थी। जिसने ज़्यादा किया उसने उससे खरीद लिया जिसने कम किया था। बेसिक से कॉन्सेप्ट है, समझ में आ गया। चलिए अब देखिए ये क्या है, ये एक टूल है बेसिकली, एक ट्रेडिंग सिस्टम है जहाँ पे कार्बन क्रेडिट्स खरीदे और बेचे जाते हैं, ठीक है। कार्बन क्रेडिट क्या होता है, एक तरीके का ट्रेडेबल परमिट है। आप मान लीजिए एक सर्टिफिकेट है जिस पे लिख दिया है कि इतने टन आपने कार्बन डाइऑक्साइड जो है कम एमिट की थी, तो दिस इज योर सर्टिफिकेट. अब वो सर्टिफिकेट ट्रेडेबल है, करेक्ट है, ये समझ में आ गया। फिर यहाँ पे देखिए कार्बन अलाउंस क्या है या कैप जो है वो कंट्रीज के द्वारा डिटरमाइन की जाती है, ठीक है। एमिशन रिडक्शन टारगेट जो है कंट्री के अकॉर्डिंगली जो है रखे जाते हैं। देन उन टारगेट्स को अचीव कर पाता है और जो नहीं अचीव कर पाता है वो आके कार्बन मार्केट में ट्रेडिंग करते हैं। क्लियर है? ये पिक्चर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए। क्लियर? चलिए अगर इतना क्लियर है तो थर्ड टॉपिक की तरफ चलते हैं। देखिए न्यू ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क, अभी 2022 यूनाइटेड नेशन बायोडाइवर्सिटी कन्वेंशन हुआ, कॉप 15, कहाँ पे हुआ, कुनमिंग मॉन्ट्रियल में, ठीक है। तो ये कहाँ पे है, ये है कनाडा में, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए बेसिकली एक जो मेंबर गवर्नमेंट थे उसमें से 188 ने इस बात पर सहमति जताई कि हम Kunming Montreal global biodiversity framework को एक्सेप्ट करेंगे। बेसिकली एक फ्रेमवर्क बनाया गया कि आने वाले टाइम में कैसे हमने अपनी बायोडाइवर्सिटी को, अपनी जैव विविधता को बचा के भी रखना है और जो खराब हो गई है उसको ठीक भी करना है, है ना। ऐसा तो नहीं जो खराब हो गया उसको छोड़ देंगे, तो आने वाली तो बचानी है, जो खराब हो चुकी है उसको रिस्टोर करना है। तो उसके लिए एक फ्रेमवर्क होना चाहिए, पता होना चाहिए चीज़ें कैसे करनी है कैसे नहीं करनी है, करेक्ट है। तो यहाँ पे देखियो, इससे पहले जो कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी थी उसने आईची बायोडाइवर्सिटी टारगेट रखे थे। इसमें हमने कुछ टारगेट्स रखे थे कि ये करेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे, ताकि बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व कर सके। इसके अलावा नागोया प्रोटोकॉल भी इसके अंदर एक्सेप्ट किया गया था। नागोया प्रोटोकॉल में भी कुछ चीज़ों को लेकर सहमति जताई गई थी रिलेटेड टू बायोडाइवर्सिटी। जैसे उसमें ये कहा गया था कि जो इंडिजीनियस लोग होते हैं उनके भी हितों का ख्याल रखा जाएगा, सही है। अब क्योंकि नागोया प्रोटोकॉल, आईची बायोडाइवर्सिटी ये सब हो ही गए थे, तो अब ये नया ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क लेके आए। इसमें 2050 के लिए चार गोल्स जो है हमने एग्जैक्टली सेट किए हैं और 23 टारगेट हमने 2030 के लिए रखे हैं, जिसमें हमने क्या कहा है, जो एग्जिस्टिंग बायोडाइवर्सिटी है उसको तो सेव करना ही है, जो हमारी डिग्रेड हो चुकी है, चाहे वो टेरेस्ट्रियल हो, चाहे वो इनलैंड वाटर हो, कोस्टल वाटर हो या मराइन इकोसिस्टम हो, उसका 30% हमें इफेक्टिवली रिस्टोर करना है। जो है उसको तो बचाना ही है, जो डिग्रेड हो गया था उसका भी 30% इफेक्टिवली रिस्टोर करना है, ठीक है। ये बेसिकली इसमें रखा गया है। इसके अलावा ये क्या कहता है, जो इंडिजीनियस लोग हैं उनके राइट्स की भी हमें क्या है बेसिकली कदर करनी है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए किसी एरिया को क्या है आपने प्रोटेक्टेड एरिया घोषित कर दिया और वहाँ पर कोई आदिवासी बहुत लंबी अपनी जो है टाइम से रह रहे थे, उनके पुरखे भी वहीं रह रहे थे, करेक्ट है। अब आपने कहा प्रोटेक्टेड एरिया में कोई भी ह्यूमन इनहेबिटेंट हम नहीं रखेंगे, तो आप यहाँ से निकल जाओ। तो एकदम से ऐसा नहीं करना है। जो इंडिजीनियस पीपल है उनके अपने जंगल के साथ जो राइट्स हैं, उनका जो कल्चर है, उनके जो रिचुअल्स हैं, वो होते ही नेचर फ्रेंडली हैं, वो जंगलों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाते। तो बेसिकली हमें इस तरीके से बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करना है कि जो इंडिजीनियस पीपल है उनके राइट्स को भी यहाँ पर ध्यान दिया जा सके, है ना। इसलिए हमें क्या करना है, उनकी इन्वॉल्वमेंट को भी अपने साथ बढ़ाना है। वुमेन और जो लोकल कम्युनिटीज़ हैं, ठीक है, उनके लिए भी सिमिलर रोल्स यहाँ पर एडवोकेट किए गए हैं। अब देखो, ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी पॉलिसी फ्रेमवर्क 2030 के लिए दिया गया है कि ट्रांसफॉर्मेटिव चेंज लाएंगे, जो लैंडस्केप का हम सिंगुलर यूज़ करते हैं उस पर रीथिंक करेंगे, ठीक है, रिस्टोर करेंगे नेचर को, ठीक है, सिटीज़ को जो है इस तरीके से डेवलप करेंगे कि वो और बेटर तरीके से हमें हेल्प करे। तो इस तरह के कुछ चीज़ें यहाँ पे जो है रखी गई है, इसको आप थोड़ा सा देख सकते हो।
क्लियर हो गया। चलिए, अच्छा ये जो इस तरह के डायग्राम्स होते हैं ना, ये आपको मेंस में ड्रॉ करने में बहुत हेल्प करते हैं। You will fetch very good marks, correct है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं, टॉपिक नंबर फोर, बायोफ्यूल्स। तो देखिए जीवाश्म ईंधन के अगर हम एक अलग कॉन्सेप्ट में चले जाएं तो जो बेसिकली आप कह सकते हैं कि बायोमास होता है, उस बायोमास से अगर आप कोई फ्यूल बना पा रहे हो, दैट इज योर बायोफ्यूल। अब बायोमास क्या होता है, देखो जो पेड़ पौधे ये सब हैं, है ना, ये क्या है, ये बायोमास है, करेक्ट है। अब इन पेड़ पौधों से, अनाज से, बीज से अगर आप कोई ऑयल जो है एक्सट्रैक्ट कर पाते हो या गैसियस फॉर्म में कुछ निकाल पाते हो, दैट इज योर बायोफ्यूल, ठीक है। अब क्योंकि देखो पेड़ पौधे बीज ये आप जो है कल्टिवेट कर सकते हो, तो it's kind of a renewable energy, correct है। यहाँ पे देखो भारत के पास जी ट्वेंटी की क्या है, प्रेसिडेंटशिप है, ठीक है। तो भारत ने क्या कहा है, एनर्जी अगर सिक्योरिटी की बात है तो हम इंटरनेशनल लेवल पर एक कोलैबोरेशन करेंगे और इसके लिए हम क्या करेंगे, जो इमर्जिंग फ्यूल्स हैं जैसे बायोफ्यूल और हाइड्रोजन, इस पर जो है काम करेंगे। देखो यहाँ पे बेसिकली क्या है, ये पौधा है, ये सूरज की बेसिकली एनर्जी का यूज़ करके अपने अंदर खाना बनाता है, उस खाने से इसका क्या है, बायोमास बनता है। उस बायोमास को हमने ले लिया, जैसे ये बांस है, ये जो है कॉर्न्स हैं, और फिर हमने इससे बायोफ्यूल बनाया और देन उस बायोफ्यूल से क्या होगा, जो हमारे व्हीकल्स हैं वो चलेंगे, तो हमारा जो ट्रांसपोर्ट है वो मोर ग्रीन हो जाएगा, ठीक है। अब देखो बायोफ्यूल्स होते क्या हैं, लिक्विड या गैसियस फ्यूल होते हैं जो प्राइमरली कहाँ से प्रोड्यूस किए जाते हैं, बायोमास से, ठीक है। इनको जो है रिप्लेस करने के लिए यूज़ किया जा सकता है डीजल और पेट्रोल का या फिर फॉसिल फ्यूल का, साथ में ये इन एडिशन भी यूज़ हो सकते हैं। जैसे ब्लेंडिंग की हम बात करते हैं, एथेनॉल ब्लेंडिंग, पेट्रोल और इथेनॉल की ब्लेंडिंग करके हम यूज़ कर रहे हैं, तो जितना ब्लेंड इथेनॉल कर रहे हैं उतना कम पेट्रोल यूज़ हो रहा है। तो अगर हम एक लिमिटेड जो है एडिशन के साथ इनको यूज़ करते हैं तो हमें टेक्नोलॉजीज़ में ज़्यादा चेंज नहीं करना पड़ता। जैसे पेट्रोल की जो गाड़ियाँ हैं, अगर उसमें ten to twenty percent ethanol blend करके हम पेट्रोल डालते हैं तो हमें ज़्यादा कुछ चेंज नहीं करना पड़ता। अगर हम पूरा जीवाश्म ईंधन रिप्लेस करेंगे बायोफ्यूल से तो हमें इंजन का पूरा का पूरा सिस्टम चेंज करना पड़ेगा, तो भी हम ब्लेंडिंग वाले पार्ट पर ज़्यादा काम कर रहे हैं, करेक्ट है। तो इसके बाद देखिए क्रॉप जो है जनरली बायोफ्यूल्स बनाने के लिए यूज़ होती हैं, जिसके अंदर हाई शुगर हो, हाई स्टार्च हो या फिर ऑयल ज़्यादा हो। तो शुगर मतलब शुगर केन हो गया, शुगर बीट हो गया, स्टार्च किस में ज़्यादा होता है, जैसे मेज़ में या ट्रॉपिका में, है ना। इसके अलावा ऑयल्स में देखें तो सोयाबीन, रैपसीड, कोकोनट, सनफ्लावर, ठीक है। अब देखिए बायोफ्यूल्स को भी दो कैटेगरी में बांट सकते हैं, primary and then secondary. Primary के अंदर नेचुरल बायोफ्यूल्स होते हैं जो फायरवुड से, plant wood chips, forest, animal waste, landfill gas, ये सबसे निकाले जा सकते हैं। सेकेंडरी में First generation, second generation, third and fourth generation आता है। यूपीएससी ने इस पे क्वेश्चन भी पूछा हुआ है, है ना। तो इसमें अगर wheat, barley, corn, potato, sugar cane, ठीक है, ऑयल सीड्स, एनिमल फैट्स, है ना, इन सबसे अगर निकालते हैं आप बायोफ्यूल तो वो फर्स्ट जनरेशन का है। अगर cassava, jatropha, straw, grass, wood का यूज़ करते हैं तो वो सेकेंड जनरेशन है, है ना, जैसे इथेनॉल एंड बायोडीजल, ठीक है। फिर अगर आप बायोफ्यूल्स, बायोडीजल बनाते हैं माइक्रो एल्गी और मैक्रो एल्गी से, ठीक है, तो वो थर्ड जनरेशन है। फोर्थ में क्या है, जेनेटिकली इंजीनियर्ड माइक्रो एल्गी, यानी कि जो एल्गी है उसमें आपने कुछ जेनेटिकली इंजीनियरिंग करके चेंजेस किए हैं, देन उसको आपने यूज़ किया है बायोफ्यूल के क्रिएशन के लिए, that will come into the category of fourth generation. This is very important slide, है ना, इसको ध्यान रखना है। यूपीएससी ने क्वेश्चन इस पे पूछा भी हुआ है। अब इसके बेनिफिट्स की बात कर लेते हैं। देखो कमर्शियल बेनिफिट क्या है, सस्टेनेबिलिटी ज़्यादा है, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन इससे होगा, खासकर ग्रामीण एरिया में होगा, रेवेन्यू जनरेशन होगा, इंडस्ट्रियल इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी, है ना, दूसरी कंट्रीज में पेट्रोलियम के लिए जो हमारी डिपेंडेंसी है वो कम होगी, इकोनॉमिक वायबिलिटी इसमें है। पर्यावरण के लिए क्या फ़ायदा है, ग्रीन हाउस गैस एमिशन कम होगा, कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन बढ़ेगा, डिपेंडेंसी फॉसिल फ्यूल पे कम होगी, एयर पॉल्यूशन कम होगा, फूड वेस्ट को आप रिसाइकल कर पाओगे और ईडेबल जो फीड स्टॉक है उस पर भी आपकी डिपेंडेंसी रिड्यूस होगी। तो ये सब पॉइंट्स है जो आपको याद होने चाहिए। प्रीलिम्स में स्टेटमेंट के रूप में भी आ सकते हैं और मेंस में भी आप इनको जो है यूज कर सकते हो। करेक्ट है। फिफ्थ टॉपिक की तरफ चलें। अगर वीडियो यहाँ तक पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए प्रोजेक्ट चीता और आपका जो कैंपा फंड है ये न्यूज़ में है। दरअसल यूनियन गवर्नमेंट ने भी हाल ही में बताया है कि प्रोजेक्ट टाइगर का जो पैसा था और जो compensatory afforestation fund management and planning authority, इसका जो पैसा था वो यूज़ किया गया है अफ्रीकन चीता के प्रोजेक्ट को फिनांस करने के लिए। करेक्ट है। देखिए जो प्रोजेक्ट टाइगर है ना वो एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है जिसको हमने 1973 में लॉन्च किया गया था। एम क्या था कि जो बंगाल टाइगर्स हैं उनकी पॉपुलेशन को इंश्योर किया जाए, उनके नेचुरल हैबिटेट वगैरह को वेल मेंटेन करके रखा जाए। कैंपा क्या है? कैंपा का मकसद था वनीकरण को प्रमोट करना, अफॉरेस्ट्रेशन को प्रमोट करना, ठीक है, वहां पर जो है एक्टिविटीज को रेगुलेट करना, और अगर आप वन की जमीन का गैर वन कामों के लिए यूज कर रहे हैं तो उसके लिए कंपनसेट करना, ठीक है। तो पहले जो है कैंपा के बारे में देखते हैं। यहाँ पे देखो दरअसल क्या हुआ, अगर कोई यूजर एजेंसी, कोई इंडस्ट्री है, कोई भी एजेंसी ऐसी है जो फॉरेस्ट की ज़मीन का नॉन फॉरेस्ट पर्पस के लिए यूज़ कर रही है, तो उसको एक अमाउंट जो है सरकार को देना पड़ेगा। 90% जो अमाउंट है वो स्टेट फंड में जाएगा, 10% अमाउंट जो है वो नेशनल फंड में जाएगा। करेक्ट है।
यहाँ पर एक नेशनल कंपनसेटरी अफॉरेस्टेशन फंड होगा और दूसरा आपका स्टेट कंपनसेटरी अफॉरेस्टेशन फंड होगा, ठीक है। ये फंड कैसे यूज होगा? फॉरेस्ट कवर को बढ़ाने के लिए, फॉरेस्ट रीजनरेशन के लिए, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन के लिए और कोई भी ऐसी एक्टिविटी जो ग्रीन कवर को जो है रिलेटेड है, ठीक है। यहाँ पे बेसिकली दो अथॉरिटी भी बनाई गई, एक national management and planning authority central level पर, एक state level authority in respective level पर। पर्पस क्या था? अगर आप यहाँ से वन जो है हटाकर कोई फैक्ट्री, कोई प्लांट लगा दे रहे हैं तो ये वन तो खत्म हो गया, तो आप कुछ पैसा दे दीजिए सरकार को, सरकार उस पैसे को यूज करेगी कहीं और ग्रीन कवर को बढ़ाने के लिए, ताकि चीजें क्या है बैलेंस रहें, ठीक है। तो ये कैंपा के बारे में था। अब टाइगर्स के बारे में देख लेते हैं। अगर टाइगर पॉपुलेशन की बात करें तो प्रोजेक्ट टाइगर ने एक्चुअली में अच्छा काम किया है। 2006 में जहां हमारे पास इतनी टाइगर्स थे, अभी 2018 में लगभग 3000 हैं, है ना, two thousand nine hundred sixty seven tigers, correct है। देखिए अगर हम बात करें तो चीता जो हमारा प्रोजेक्ट था, कितने चीता हैं टोटल? 20, जिसमें 8 नामीबिया से और 12 साउथ अफ्रीका से हैं। कहाँ पे है? कूनो नेशनल जो पार्क है मध्य प्रदेश का, वहाँ पे इसको रिलोकेट करना है, ठीक है। फिर उसके बाद उम्मीद की जा रही है 50 से ऊपर हम इनकी पॉपुलेशन लेके जाएंगे। अच्छा, कूनो की कितनी कैरिंग कैपेसिटी है? 21 चीते जो है वहां पर रह सकते हैं, ठीक है। और सिमिलर रिलोकेशन प्रोग्राम हम बना रहे हैं कि साउथ अफ्रीका, मालावी, मोजाम्बिक, ठीक है। और बेसिकली ये एशियाटिक लॉयंस के साथ अपना स्पेस शेयर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा इसके बारे में था। अभी हम नामीबिया से चीते लाए हैं, ये तो आपको पता ही है, है ना, बहुत ज्यादा न्यूज में था, ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए अब यहाँ पे आपको दो क्वेश्चन दिए गए हैं, दोनों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं साइड हो जाती हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। यहाँ पे बेसिकली देखिए आपसे जो कोल बेड मीथेन है और जो सेल गैस कहे जाने वाले दो गैर पारंपरिक ऊर्जा के सोर्सेज हैं, उनके रिलेशन में जो है स्टेटमेंट पूछा हुआ है और कौन सा सही है ये आपको बताना है। प्लीज अटेम्प्ट कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। देन उसके बाद दूसरा क्वेश्चन देखिए, मैंने आपको बताया था ना यूपीएससी में क्वेश्चन पूछा हुआ था, तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन आया हुआ है, इसको भी अगेन प्लीज अटेम्प्ट कीजिएगा, ठीक है। तो this is all from my side. मुझे उम्मीद है कि आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे, करंट अफेयर आपने अच्छे से पढ़ा होगा। बने रहिए हमारे साथ इसी तरीके से और हम लेकर आते रहेंगे इसी तरह के एजुकेशनल प्रोग्राम आपके लिए। आप सभी को बेहद धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद।